Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का स्वागत है। प्राथमिक से बाहर होने पर टीजीटी पीजीटी में मांगे ज़्यादा पद, यानी कि ये आप सभी को पता होगा कि जो बीएड वर्सेस बीटीसी डीएलएड को लेकर सुप्रीम कोर्ट में केस चला हुआ था, उसका फैसला आ चुका है और अभी अभी तक आपको इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है तो आप मेरे चैनल पर जाकर इसको देख सकते हैं, जिसका मैंने पूरा डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है कि किस प्रकार से कौन से वाले कोर्स से कौन सी भर्ती के लिए हम एलिजिबल होंगे। तो इसमें जो आप सभी जानते हैं कि जो बीएड है वो टीजीटी के लिए मान्य है, तो इसलिए पीआरटी की पोस्ट पर उसको नहीं ले सकते। इसके रिगार्डिंग जो सुप्रीम कोर्ट है उसका फैसला आ चुका है। तो जब बीएड वाले प्राथमिक पर अपना आवेदन नहीं कर सकते तो फिर उन्होंने कहा है कि क्यों ना उनके पद निकाले जाएँ। उन्होंने मांग रखी है कि टीजीटी पीजीटी में ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि बीएड वाले टीजीटी और पीजीटी में अप्लाई कर पाएँगे, तो क्यों ना अब उनके जो पद हैं जिनके लिए उन्हें लीगल ठहराया गया है, तो वो पद जो है उनकी जो भर्तियाँ हैं वो भी निकाली जाएँ। इसको हम पूरा डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे और आपको बताएँगे कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर किए जाने के बाद बीएड प्रशिक्षक जो हैं उन्होंने स्नातक शिक्षक यानी टीजीटी एवं प्रवक्ता संवर्ग में अधिक पदों पर भर्ती की मांग की है। उनका कहना है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने वर्ष भर पहले टीजीटी पीजीटी को मिलाकर, यहाँ पर आप देखेंगे इससे पहले भी हम कई बार ये इसके रिगार्डिंग वीडियो बना चुके हैं, जिसमें उन्होंने बताया था चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों के लिए भर्ती विज्ञापन जारी किया था। उसकी परीक्षा अब तक नहीं हो सकी है, यानी अभी तक वो परीक्षा नहीं हुई है। और इधर एक वर्ष में और भी पद रिक्त हुए हैं। वो जेन्युइन बात है कि जब भर्तियाँ नहीं होंगी तो दूसरे जो पद हैं वो साल में तो कम होते ही जाएँगे, भर्तियाँ नहीं हुई नहीं है। ऐसे में रिक्त पदों का अधियाचन मंगाकर अधिक पदों पर विज्ञापन जारी किया जाना चाहिए, यानी कि जो प्रेजेंट तक अब पद रिक्त हो गए हैं उन सभी को मिलाकर विज्ञापन जारी होना चाहिए ताकि अधिक युवाओं को चयन का अवसर मिल सके। उत्तर प्रदेश टीजीटी पीजीटी जीव विज्ञान संघर्ष मोर्चा के अध्यक्ष जितेंद्र यादव ने बताया कि जब सुप्रीम कोर्ट ने प्राइमरी की शिक्षक भर्ती से बीएड डिग्री धारकों को बाहर कर दिया है तो सरकार को चाहिए कि टीजीटी पीजीटी के रिक्त सभी पदों के सापेक्ष विज्ञापन जारी किया जाए। अगर विषयवार सिर्फ कुछ पदों के लिए ही भर्ती परीक्षा होगी तो हर वर्ष तीन से चार लाख बीएड डिग्री बांटने का औचित्य नहीं रह जाएगा। यह सही है क्योंकि हर साल जो बच्चे हैं वो बीएड बहुत ज़्यादा मात्रा में करते हैं, उसके सापेक्ष जो है भर्तियां नहीं निकल पाती हैं।
क्योंकि पीआरटी में ज़्यादा पोस्ट होती हैं, इसलिए बीएड वालों को पीआरटी पोस्ट पर ले लिया जाता था। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद यह प्रक्रिया भी बंद है। तो अब जो बीएड वाले हैं उनका क्या होगा? उनकी जो मांग है वो सही है, जायज़ है, उनका जो पद बनता है उस पर भर्तियाँ निकलनी चाहिए। अभी भी बड़ी संख्या में बीएड जो प्रशिक्षित हैं वो बेरोजगार घूम रहे हैं। तो ये सभी ने मांग रखी है कि जब सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ चुका है, उनका फैसला आ चुका है, तो क्यों ना जो इनका पद है टीजीटी पीजीटी पर वो भर्तियाँ निकाली जाएँ, जो कि पिछले साल से ही लंबित पड़ी हुई हैं, जो अभी तक भी नहीं भरी गई हैं और इसके सापेक्ष और भी पद खाली हो गए हैं। तो देखना यह है कि अब ये टीजीटी पीजीटी में कब तक भर्तियाँ आ पाती हैं। ये मांगें चली हुई हैं और जब से फैसला आया है तब से युवाओं में थोड़ी निराशा आई है, लेकिन उनका संघर्ष जारी है। और क्योंकि आप जानते हैं इलेक्शन नज़दीक है और इलेक्शन के आसपास ज़रूर वैकेंसीज़ निकाली जाती हैं, इसलिए आप अपनी तैयारी रखिए और वैकेंसी तो ज़रूर आएगी जहाँ तक है। और जैसे ही कोई वैकेंसी का हमें अपडेट मिलता है हम आपको अपने चैनल के माध्यम से तुरंत बताएंगे। इससे पहले भी पीआरटी से लेकर पीजीटी तक की जितनी भी वैकेंसीज निकली थी हमने आपको बताए और आप भी उससे लाभान्वित हुए। हमें बड़ी खुशी है, कई के मैसेज आए थे कि हम समय रहते इस चीज़ से जो है अवगत हो सके थे तो उनका फॉर्म भर गया था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा और आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.